नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक 10 नवंबर को सरकार लेने जा रही बड़ा फैसला। Jharkhand विधानसभा का विशेष सत्र 11 नवंबर को प्रस्तावित है और इस दौरान स्थानीयता को परिभाषित करने के लिए पहले से तय उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान को आधार बनाने से संबंधित विधेयक को अंतिम रूप देने की तैयारी कर ली गई है। विशेष सत्र से ठीक एक दिन पहले कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है, जिसमें इन दोनों मामलों के साथ साथ लगभग एक दर्जन अन्य प्रस्तावों को भी कैबिनेट से स्वीकृति मिल सकती है। कई जिलों में उन्नीस सौ बत्तीस में सर्वे नहीं हुआ था और ऐसे जिलों के लिए विधेयक में स्पष्ट रूप से उल्लेख किए जाने की बात कही जा रही है। सत्ताधारी गठबंधन में शामिल दलों ने चुनावी घोषणा पत्र में भी उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लागू करने का वादा किया था। Jharkhand में स्थानीयता को परिभाषित करने के लिए फार्मूला तैयार कर लिया गया है और अब यह तय है कि जिन लोगों के अथवा उनको पूर्वजों के नाम उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान में शामिल होंगे, उन्हें ही स्थानीय माना जाएगा। Jharkhand में 12 नवंबर तक सुबह में कोहरा या धुंध रहेगा। इसके बाद आसमान साफ और मौसम के मुख्यतः शुष्क रहने के आसार हैं। इस दौरान कोई चेतावनी जारी नहीं किया गया। मौसम विभाग की माने तो 7 नवंबर से लेकर 12 नवंबर तक बारिश की संभावना नहीं है। इस दौरान अधिकतम तापमान 28 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 15 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। बता दें, पिछले 24 घंटे में Jharkhand में मौसम शुष्क रहा। सबसे अधिक तापमान 31.8 डिग्री सेल्सियस डाल्टनगंज का रहा, जबकि सबसे कम तापमान 15.1 डिग्री सेल्सियस खूंटी में दर्ज किया गया। शिक्षकों ने Jharkhand स्थापना दिवस पर आंदोलन की दी चेतावनी। सफल सहायक अध्यापक संघ के आह्वान पर पारा शिक्षक 15 नवंबर को Jharkhand स्थापना दिवस पर मोराबादी मैदान में जुटेंगे। टेट उत्तीर्ण पारा शिक्षक इस अवसर पर सरकारी शिक्षक के पद सीधे समायोजन करने की गुहार राज्य सरकार से लगाएंगे। इससे पहले पारा शिक्षक अपना आंदोलन जारी रखेंगे। टेट सफल सहायक अध्यापक संघ की रविवार को Ranchi के ऑक्सीजन पार्क में हुई बैठक में इस संबंध में निर्णय लिया गया। इसमें यह भी निर्णय लिया गया है कि टेट उत्तीर्ण पारा शिक्षकों के सीधे समायोजन की मांग को लेकर 8 नवंबर को सभी जिला मुख्यालयों में सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली की प्रति जलाते हुए समायोजन को लेकर मुख्यमंत्री के नाम से उपायुक्त को मांग पत्र सौंपेंगे। Jharkhand में आयकर का सत्तर ठिकानों पर छापा, अब तक दो करोड़ मिले। करोड़ों रुपए की कर चोरी के मामले में पिछले तीन दिनों से तीन राज्यों से जुड़े सत्तर ठिकानों पर चली आयकर की छापेमारी रविवार की शाम पूरी हो गई है। छापेमारी में यह जानकारी सामने आई है कि आयकर विभाग को दो करोड़ दस लाख रुपए नकदी मिले।
छापेमारी में सोने चांदी के जेवरात, करोड़ों की चल अचल संपत्ति में निवेश से संबंधित जानकारी भी मिली है और इससे संबंधित कागजात भी बरामदगी हुई है, जिसका सत्यापन चल रहा है। आयकर विभाग इसे लेकर सोमवार को अधिकृत रूप से बयान जारी करेगा। इसके बाद सभी आंकड़े पुष्टि होंगे। आयकर विभाग ने यह निर्णय इसलिए लिया है क्योंकि तीन दिनों तक चली इस छापेमारी के बाद कांग्रेस की ओर से यह सवाल उठाया गया है कि छापेमारी का ब्यौरा स्पष्ट करना चाहिए। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में नामांकन बढ़ा। Jharkhand के स्कूलों में इस वर्ष ओवरऑल नामांकन में वृद्धि हुई है, लेकिन चिंता की बात यह है कि इस बार भी प्री प्राइमरी तथा प्राइमरी कक्षाओं में नामांकन में कमी आई है। प्री प्राइमरी कक्षाओं में जहां लगभग 20 प्रतिशत नामांकन में कमी आई है, वहीं प्राइमरी में भी एक पॉइंट छः चार प्रतिशत बच्चों का कम नामांकन हुआ। केंद्र सरकार जारी यू डैश प्लस की रिपोर्ट में यह बात सामने आई है। राज्य में वर्ष 2020-21 में जहां प्री प्राइमरी से लेकर बारहवीं तक कुल उनासी लाख पंद्रह हज़ार एक सौ नब्बे बच्चों का नामांकन हुआ था, वहीं इस बार उनासी लाख सत्तर हज़ार सात सौ पचास बच्चों का नामांकन हुआ। यह वृद्धि अपर प्राइमरी, सेकेंडरी तथा हायर सेकेंडरी कक्षाओं में इस बार अधिक नामांकन से हुई है। वहीं वर्ष 2020-21 में भी इन कक्षाओं में नामांकन में वृद्धि हुई थी। आयकर छापा पर Hemant के बयान से भाजपा ने जारी किया वीडियो। कांग्रेस के दो विधायकों के आवास पर छापेमारी को गई आयकर अधिकारियों की गाड़ी पर पार्टी का स्टिकर लगाने संबंधी आरोपों पर भाजपा ने पलटवार किया है। भाजपा की प्रदेश प्रवक्ता मिसिफका हसन ने कहा है कि यह गलत आरोप है और मुख्यमंत्री Hemant सोरेन माफी मांगे। पार्टी मुख्यालय में संवाददाता सम्मेलन में वाहन के मालिक दिनेश महतो का वीडियो प्रस्तुत किया गया, जिसमें वह कह रहे हैं कि पार्टी के कार्यक्रम में आई गाड़ी से वह स्टिकर हटाना भूल गए थे। वहीं गाड़ी आयकर अधिकारी भाड़े पर ले गए थे। भाजपा ने दावा किया है कि मुख्यमंत्री ने तथ्यों की जांच किए बिना ही टिप्पणी की है। वाहन के मालिक ने यह भी कहा है कि वे किसी राजनीतिक दल से संबंध नहीं हैं। भाजपा प्रवक्ता ने कहा है कि मुख्यमंत्री ने बिना तथ्य की जांच किए सार्वजनिक मंच से भाजपा और संवैधानिक संस्थानों को दोष दिया है। आंगनबाड़ी में पढ़ने वाले बच्चों को मिलेगा गर्म कपड़े। Jharkhand के आंगनबाड़ी केंद्र में पढ़ने वाले तीन से छह वर्ष के सभी बच्चों को ठंड से बचने के लिए Jharkhand सरकार जल्द ही गर्म कपड़ा का वितरण करेगी। यह बातें चाईबासा में सेविका सहायिका की ओर से आयोजित आभार यात्रा कार्यक्रम को संबोधित करते हुए महिला एवं बाल विकास मंत्री Jharkhand सरकार जोबा मांझी ने कही। उन्होंने कहा है कि हमारी सरकार आप लोगों के कार्यों को देखते हुए मानदेय बढ़ाने का बड़ा कदम उठाया है। आपकी भी जिम्मेदारी है कि आप अपने क्षेत्र में कुपोषण, अंधविश्वास और शिक्षा को दूर कर समाज को नई दिशा दे। वहीं आपके विभाग में छोटे बच्चों को इस वर्ष सरकार गर्म कपड़ा वितरण करेगी। साथ ही कुपोषण मिटाने के लिए प्रत्येक दिन आंगनबाड़ी में बच्चों के लिए अंडा भी दिया जाएगा।
पागल कुत्ते का खौफ अब भी दिख रहा है लोगों में। 40 से अधिक लोगों को काट कर जख्मी करने वाले पागल कुत्ते को मार गिराने के बाद भी तोरपा के लोगों का खौफ पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। दहशत का माहौल रविवार को भी दिखा। रविवार सुबह में कुत्ते के भय से मॉर्निंग वॉक में नहीं के बराबर लोग निकले। जरूरी काम के लिए निकले लोग हाथों में लाठी लेकर ही चल रहे थे। चर्च जाने वाली महिलाएं और बच्चे भी लाठी डंडे लेकर निकले थे। चौक के पास सड़क किनारे सब्जी बेचने वाले दुकानदार भी लाठी लेकर बैठे थे। बता दें, कुशेंद्र साहू ने बताया है कि पागल कुत्ते के डर से हॉकर पेपर बांटने भी नहीं जा रहे थे। लाभ के पद मामले में सीएम ने दूसरी राय के लिए राजभवन के अनुरोध की प्रति निर्वाचन आयोग से मांगी। Jharkhand में गहराते सियासी संकट के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने लाभ के पद के मामले में दूसरी राय के लिए राज्यपाल के अनुरोध की प्रति निर्वाचन आयोग से मांगी है। उन्होंने रविवार को कहा है कि मैंने अपने वकील के माध्यम से लाभ के पद के मामले में राज्यपाल रमेश बैस के अनुरोध की प्रति निर्वाचन आयोग से मांगी है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से यह कदम राज्यपाल रमेश बैस के उस बयान के बाद आया है कि जिसमें कहा गया था कि उन्होंने मामले में दूसरी राय मांगी है। उनका यह भी कहना था कि Jharkhand में किसी भी समय बड़ा धमाका हो सकता है। जाहिर तौर पर यह बयान मामले में राज्यपाल के लंबित निर्णय की ओर इशारा करता है। संसद भवन के घेराव के लिए कुर्मी ने निकाली बाइक रैली। कुर्मी विकास मोर्चा द्वारा कुर्मी को आदिवासी का दर्जा देने की मांग को लेकर 12 दिसंबर को संसद भवन के घेराव किया जाएगा। इसमें समाज के लोगों के अधिकाधिक भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए रविवार को बाइक रैली निकाली गई। बाइक रैली गोदली पोखर चौक स्थित शहीद निर्मल महतो की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर टाटी सिलवे तक गई। राष्ट्रीय आदिवासी मुंडा परिषद का गठन। मुंडा समाज के सक्रियता, सामाजिक कार्यकर्ताओं और बुद्धिजीवियों की एक बैठक रविवार को करमटोली स्थित धुमकुड़िया में आयोजित हुई। इसमें आदिवासी की सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक, शैक्षणिक और आर्थिक स्थिति पर गहन चिंतन मनन किया गया। इस दौरान मुंडा समुदाय के हितों के लिए एक राष्ट्रव्यापी मुंडा संगठन चलाने का निर्णय लिया गया। सर्वसम्मति से राष्ट्रीय आदिवासी मुंडा परिषद का गठन किया गया। इसके संचालन के लिए इक्कीस सदस्यीय संचालन समिति का भी चुनाव किया गया। अंत में निर्णय हुआ कि 11 नवंबर को सीएनटी एक्ट कानून की 114वीं वर्षगांठ मनाई जाएगी। साथ ही 3 जनवरी 2023 को मरंग गोम के जयपाल सिंह मुंडा की 120वीं जयंती पर मुंडा सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। छात्रवृत्ति के लिए स्कूलों को अपलोड करना होगा छात्रों का डाटा। समाज कल्याण विभाग की ओर से स्कूली छात्रों को दी जाने वाली छात्रवृत्ति के लिए अब स्कूलों को विद्यार्थियों का डाटा ऑनलाइन अपलोड करना होगा। पहले स्कूलों की ओर से हार्ड कॉपी में डेटा कल्याण विभाग को दिया जाता था।
वहीं से डेटा अपलोड किया जाता था। यह पहली बार है जब यह ज़िम्मेदारी शिक्षकों को सौंपी गई है। कल्याण विभाग की ओर से राज्य स्थापना दिवस पर 15 नवंबर को छात्रों को उनके खाते में छात्रवृत्ति की राशि दी जाएगी। Ranchi के जिला शिक्षा पदाधिकारी कमला सिंह ने स्कूलों को पत्र भेजकर निर्देश दिया है कि स्थापना दिवस पर अधिक से अधिक विद्यार्थियों को 2022-23 के लिए छात्रवृत्ति का लाभ दिया जाना है। युवा सेना में जाने को उत्तराखंड में Jharkhand के युवा दिखाएँगे जोश। उत्तराखंड के कुमाऊं रेजिमेंट केंद्र रानीखेत में सेना के यूनिट हेडक्वार्टर कोटा भर्ती रैली सोमवार 7 नवंबर से शुरू होगी। इसके लिए केंद्र ने तैयारी पूरी कर ली है। भर्ती के लिए सैन्य परिवारों से जुड़े युवाओं का रानीखेत पहुँचने का सिलसिला शुरू हो गया है। बता दें, रविवार शाम तक काफ़ी संख्या में युवा नगर में पहुँच चुके थे। केआरसी मुख्यालय से जारी यूनिट हेडक्वार्टर भर्ती रैली कार्यक्रम के तहत पहले दिन सोमवार को अग्निवीर जनरल ड्यूटी पदों के लिए उत्तराखंड के सभी जनपदों के सैन्य परिवारों से जुड़े युवाओं की भर्ती होगी। इसके बाद 8 नवंबर को शारीरिक मापदंड में सफल रहने वाले अभ्यर्थियों के दस्तावेज़ की जाँच होगी। वहीं 9 नवंबर को अग्निवीर जनरल ड्यूटी के लिए उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश, दिल्ली, बिहार, Jharkhand, छत्तीसगढ़ और पूर्वोत्तर राज्यों के सैन्य आश्रित अभ्यर्थियों की भर्ती होगी। Ranchi में सेना की ज़मीन खरीद में फर्जीवाड़ा मामला। राजधानी Ranchi में सेना की ज़मीन की खरीद फरोख्त में गड़बड़ी के पुख्ता साक्ष्य मिलने के बाद ईडी ने इस मामले में जाँच तेज कर दी है। ईडी ने इस मामले में Ranchi के बड़े कारोबारी विष्णु अग्रवाल को समन भेजकर 8 नवंबर को एजेंसी के Ranchi जोनल ऑफ़िस बुलाया है। विष्णु अग्रवाल के दो ठिकाने पर ईडी ने 4 नवंबर को छापेमारी भी की थी। ईडी सूत्रों के मुताबिक विष्णु अग्रवाल ने Ranchi के सीरम टोली में भी सेना की ज़मीन की खरीद की है। साथ ही अलग अलग जगहों पर सेना की ज़मीन की खरीद का संदेहास्पद मामला सामने आया है। 7 नवंबर को Jharkhand में सड़क पर चलेंगे वाकबान। Jharkhand की सियासत इन दिनों सरगर्म है। इसको लेकर सत्तारूढ़ झामुमो से लेकर भाजपा तक 7 नवंबर को राजधानी में प्रदर्शन करने की तैयारी में है। इसको लेकर दोनों दलों ने अपने नेताओं को प्रदर्शन में शामिल होने के लिए कहा है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा की केंद्रीय समिति के आह्वान पर राजभवन के समक्ष महाधरना कार्यक्रम है। वहीं भारतीय जनता पार्टी 7 नवंबर से लेकर 13 नवंबर तक चलने वाले भ्रष्टाचार के खिलाफ प्रखंड स्तरीय आक्रोश प्रदर्शन का आगाज़ करेगी। बता दें, 7 नवंबर को Jharkhand मुक्ति मोर्चा राज्य की निर्वाचित हेमंत सोरेन सरकार को अस्थिर करने का आरोप लगाते हुए केंद्र और भाजपा को घेरेगी। वहीं संवैधानिक संस्थाओं की भूमिका को लेकर प्रदर्शन भी करेगी।
Ranchi में पोषण सखियों का विरोध 7 नवंबर को। Jharkhand राज्य एकीकृत पोषण सखी संघ की तरफ से अपनी नौकरी की मांग को लेकर राज्य भर की पोषण सखी 2 नवंबर से ही राजभवन के समक्ष धरना प्रदर्शन कर रही है। अब ये 7 नवंबर को विरोध मार्च निकालेंगी। इससे पहले आंगनबाड़ी केंद्र में पाँच वर्षों तक पोषण सखी की सेवा देने वाली इन महिलाओं को Jharkhand सरकार ने नौकरी से हटा दिया था। बता दें कि सेवा समाप्त होने के बाद पोषण सखियाँ कई आंदोलन कर चुकी हैं। लगातार आंदोलन के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सभी पोषण सखियों को फिर से बहाल करने का आश्वासन भी दिया है, लेकिन आश्वासन के बाद भी कोई पहल नहीं होने से आक्रोशित पोषण सखियाँ 2 नवंबर से शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन कर मुख्यमंत्री का ध्यान आकृष्ट करने की कोशिश कर रही है। आमरण अनशन पर बैठे आजसू के तीन आंदोलनकारियों की बिगड़ी तबीयत। आजसू पार्टी का आठ सूत्री मांग को लेकर आमरण अनशन दूसरे दिन भी जारी रहा। आमरण अनशन करने वाले आंदोलनकारियों में तीन लोगों की हालत बिगड़ गई है। मेडिकल टीम द्वारा सलाइन चढ़ाया जा रहा है, स्वास्थ्य जांच भी की जा रही है। बुड्डू अनुमंडल प्रशासन देर शाम इनसे मुलाकात करने पहुंचा। बता दें, आजसू पार्टी के नेताओं का कहना है कि बार बार प्रशासन द्वारा आश्वासन दिया जाता है, लेकिन कार्रवाई नहीं होती। आपको बता दें कि आठ सूत्री मांगों में कांची नदी के बालू घाटों की नीलामी कर शीघ्र बालू का चालान निर्गत करने, बुड्डू अनुमंडल में सिविल कोर्ट, जेल, ट्रेजरी का निर्माण, बुड्डू को जिला बनाने, बुड्डू नगर पंचायत में टैक्स की बढ़ोतरी पर रोक लगाने संबंधी मांग शामिल हैं। गुमला शमशान घाट में बिजली नहीं। गुमला के शमशान घाट में बिजली नहीं है। मोबाइल की रोशनी से दाह संस्कार किया जा रहा है, जबकि शमशान घाट में पोल व बल्ब लगा हुआ है, परंतु बल्ब काफ़ी दिनों से खराब है। शाम होते ही अंधेरा छा जाता है। अगर शमशान घाट में शव जलाते व शव को ले जाने में रात हुई तो फिर परेशानी झेलनी पड़ती है। गुमला शहर के पालकोट रोड में शमशान घाट है। यहाँ हिंदू धर्मावलंबी शवों को जलाते हैं। प्रशासनिक लापरवाही के कारण लोगों को परेशानी हो रही है। पूर्वी सिंहभूम में बीजेपी की जनसभा 7 नवंबर को। पूर्वी सिंहभूम जिले के बहरागोड़ा प्रखंड के जयपुरा में 7 नवंबर को भाजपा की जनसभा आयोजित होगी। भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर दिनेशानंद गोस्वामी ने जानकारी देते हुए कहा है कि इन जनसभा को पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सह सांसद दीपक प्रकाश संबोधित करेंगे। उनके साथ पार्टी के कई बड़े नेता भी जनसभा में शिरकत करेंगे। बोकारो के लुगू पहाड़ पर कार्तिक पूर्णिमा में लगेगा मेला। बोकारो जिला अंतर्गत गोमिया प्रखंड के ललपनिया अवस्थित लुगू पहाड़ में कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर लगने वाला मेला सह पूजा के लिए यहां सज धज कर तैयार हो गया है। पहाड़ के ऊपर श्रद्धालुओं को ठहरने एवं पीने तथा लाइटिंग की विशेष सुविधा प्रशासन द्वारा किया गया। लुगुबुरु पुनाय थान सरना धर्म समिति के अध्यक्ष सुरेंद्र टुडू ने कहा है कि पहाड़ पर अवस्थित लुगू बाबा स्थल में श्रद्धालुओं को किसी प्रकार की कोई असुविधा न हो, इसके लिए युवाओं की टोली को वॉलेंटियर के तौर पर तैनात किया गया है।
गिरिडीह के प्रवासी मजदूर की दुबई में मौत। Jharkhand के गिरिडीह जिले के बगोदर प्रखंड के अटका पाटांड निवासी प्रवासी मजदूर दिनेश रविदास 50 वर्षीय की दुबई में मौत हो गई है। मौत की सूचना परिजनों को दो दिन पहले दी गई। इस बाबत अटका पूर्वी के मुखिया संतोष मंडल ने बताया है कि अगस्त महीने में मृतक मजदूर दिनेश रविदास काम करने के लिए दुबई गया था। दुबई में वह कुक का काम करता था। एक सप्ताह से मजदूर दिनेश रविदास की तबीयत खराब चल रही थी। इलाज के लिए इसे अस्पताल में भर्ती कराया गया था, लेकिन इलाज के क्रम में प्रवासी मजदूर की मौत हो गई। अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना धर्म महासम्मेलन 7 नवंबर से शुरू। संथालियों की संस्कृति एवं परंपरा का उद्गम स्थल बोकारो के लुगुबुरु में श्रद्धालुओं का आना शुरू हो गया है। 7 नवंबर से दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना महाधर्म की शुरुआत होगी। लुगुबुरु, घंटाबाड़ी, धोरोमगाढ़, ललपनिया में आयोजित इस महाधर्म में 8 नवंबर को सीएम हेमंत सोरेन, मंत्री जगरनाथ महतो, चंपाई सोरेन समेत कई लोग शिरकत करेंगे। बता दें, मंगलवार को कार्तिक पूर्णिमा के मौके पर मुख्य कार्यक्रम आयोजित होंगे। गुमला के 120 कॉमन सर्विस सेंटर में शुरू होगी आधार सेवा। District e governance society Gumla द्वारा गुमला जिला अंतर्गत संचालित सीएससी में आधार सेवा शुरू की जा रही है। दिसंबर माह तक जिले के 120 सीएससी में आधार सेवा शुरू करने का लक्ष्य है। इससे नया आधार कार्ड बनवाने में भी आसानी हो जाएगा। अब तक जिले भर के कुल 43 सीएससी में आधार सेवा शुरू की जा चुकी है। जिन सीएससी में आधार सेवा शुरू की गई है वे सभी सीएससी पंचायत भवन में संचालित हैं, जहां लोगों को नया आधार कार्ड बनवाने एवं आधार कार्ड अपडेट करने में सुविधा हो रही है। बुढ़ा पहाड़ पर नक्सलियों की बड़ी साजिश नाकाम। बुढ़ा पहाड़ पर चल रहे नक्सल उन्मूलन अभियान के दौरान रविवार को कोबरा 203 बटालियन को एक और बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने रविवार को बुढ़ा पहाड़ के जोकपानी नामक जंगल के पास से भारी मात्रा में आईडी, हथियार एवं गोला बारूद सहित काफ़ी मात्रा में अन्य सामग्री बरामद की है। आपको बता दें कि ऑपरेशन ऑक्टोपस के तहत पुलिस को लगातार सफलता मिल रही है। मिली जानकारी के अनुसार रविवार को सीआरपीएफ की कोबरा 203 बटालियन के डिप्टी कमांडर जितेंद्र कुमार के नेतृत्व में बुढ़ा पहाड़ के जंगलों में सर्च अभियान चलाया जा रहा था। इस दौरान भारी मात्रा में आईडी, गोला बारूद सहित अन्य सामग्री कोबरा 203 बटालियन के हाथ लगी है। ओबीसी को मिले 36 प्रतिशत आरक्षण। मूलवासी सदान मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद ने रविवार को कहा कि ओबीसी आरक्षण और स्थानीय नीति पर राजनेता अपने चाल और चरित्र बदल रहे हैं, लेकिन मूलवासी सदान मोर्चा ओबीसी को 36 प्रतिशत आरक्षण देने और उन्नीस सौ बत्तीस के साथ अंतिम सर्वे उन्नीस सौ चौंसठ के आधार पर स्थानीय नीति को परिभाषित करने की मांग को लेकर लगातार आंदोलन और संघर्ष करते रहा है। वे रविवार को संवाददाता सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.